Hello everyone, I'm Dr. Kanishka Kaushik. Welcome you all on Toppers Stop. So guys, there is US Commission of International Religious Freedom Report 2020 is out and इस टाइम में ये रिपोर्ट जो है ये इम्पोर्टेंट इसलिए बनती है because religious issues जो हैं वो हमारी कंट्री के अंदर बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं। तो एग्ज़ाम में ऐसे रिलीजियस टॉपिक्स नहीं पूछे जाएंगे आपसे, बट हमने देखा था कि लास्ट ईयर जो UPSC civil services mains था उस पर स्पिरिचुअलिटी के ऊपर जो है, सॉरी जो सेकुलरिज्म है उससे रिलेटेड जो है क्वेश्चन पूछा जा चुका था। तो इस वजह से हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जैसा प्री का एनालिटिकल नेचर होता जा रहा है UPSC civil services में, और वो epfo में भी डाल सकते हैं, यूपीपीसीएस भी उसी चीज़ को फॉलो कर रहा है। तो ये रिपोर्ट जो है इसका डाटा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपके एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से। और एक चीज़ मैं वीडियो से शुरू होने से पहले बता दूं कि इसमें कोई भी मैं पर्सनल ओपिनियन अपना नहीं बोलूँगी किसी भी रिलीजियस कम्युनिटी के लिए, सभी कम्युनिटीज़ जो हैं वो इक्वल है, तो प्लीज़ ऐसा कुछ कमेंट मत कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, जो US Commission on International Religious Freedom है उसने अपनी 2020 रिपोर्ट निकाल दी है। पहले हम देख लेते हैं कि ये जो US Commission on International Religious Freedom है ये है क्या। तो देखिए, ये एक इंडिपेंडेंट फेडरल गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन है जिसको कि यूएस कांग्रेस ने एस्टेब्लिश किया था ताकि जितनी भी रिलीजियस फ्रीडम है उससे रिलेटेड अगर कोई भी थ्रेट होता है दूसरी कंट्रीज़ के अंदर उसको मॉनिटर किया जा सके, एनालाइज किया जा सके और फिर उसकी रिपोर्ट रेडी की जा सके। तो यहाँ पे देखिए, हम इंडियन प्रोस्पेक्टिव से पहले डिस्कशन करते हैं कि रिपोर्ट में क्या कहा गया है। तो देखिए, this is a bad news for India कि यहाँ पे जो इंडिया है उसको countries of particular concern category के अंदर रख दिया गया है, सीपीसी कैटेगरी के अंदर रखा गया है। इसका मतलब यह है कि इंडिया को लोएस्ट रैंक किया गया है। तो यहाँ पे देखिए, इस 2004 से अगर हम कंपेयर करते हैं आज की 2020 की रिपोर्ट को, तो फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि इंडिया को सीपीसी कैटेगरी के अंदर रखा गया है, मतलब कंट्रीज ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न, मतलब जिनके ऊपर ध्यान देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है उस कैटेगरी के अंदर इसको रखा गया है। और ये सिचुएशन जो है ये कितनी वर्स्ट है ये आपको थर्ड पॉइंट से पता चल जाएगा कि इंडिया को ऐसी कंट्रीज़ के साथ रखा गया है जैसे चाइना हो गया, नॉर्थ कोरिया है, सऊदी अरेबिया है या फिर पाकिस्तान है, जिनको कि हम इस तरीके से देखते हैं कि वो वर्ल्ड पीस मेंटेन करने वाली कंट्रीज़ में से नहीं आती है। तो यहाँ पे रिलीजियस इंटॉलरेंस की वजह से इंडिया को ऐसी कंट्रीज़ के साथ कंपेयर किया जा रहा है, ये हमारे लिए बहुत एक तरीके से शेम की बात है। इसी वजह से ये जो रिपोर्ट है इसको इंडिया मान भी नहीं रही है। तो इंडिया जो है उसको जो सीपीसी कैटेगरी है उसके साथ ही टायर टू कंट्री के अंदर भी रखा गया है लास्ट ईयर लिस्टिंग से, उसको भी आगे मैं आपको डिस्क्राइब करूंगी। तो देखिए, अब आपको रीजंस पता होने चाहिए, ये आपके मेंस प्रोस्पेक्टिव से पॉइंट हैं प्लस इंटरव्यू प्रोस्पेक्टिव से जो UPSC EPFO के लिए तैयारी कर रहे हैं, आगे प्रीलिम्स के पॉइंट और है, तो वीडियो को अभी स्टॉप मत कर दीजिएगा। तो यहाँ पे जो डाउनग्रेड के रीजंस जो हैं वो ये बताए गए हैं कि जो इंडिया के अंदर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आई थी और जो नेशनल रजिस्ट्रार फॉर सिटीजन्स का प्रपोज किया गया था, इसकी वजह से और जो जम्मू एंड कश्मीर के अंदर सिचुएशन अभी है वो हमें सबको पता है कि वर्स्ट सिचुएशन इस टाइम जम्मू एंड कश्मीर के अंदर है। ये सारे रीजंस है जिसकी वजह से ये जो रैंकिंग है इतनी डाउनग्रेड हुई है। और उसके साथ ये भी कहा गया है कि जो नेशनल गवर्नमेंट है वो पार्लियामेंट्री मेजोरिटी का फ़ायदा उठा रही है ताकि नेशनल लेवल पॉलिसीज़ जो हैं उस, उससे रिलेटेड Religious Freedom जो है वो वॉयलेट की जा सके, स्पेशली फॉर मुस्लिम्स। ये चीज़ रिपोर्ट में कही गई है। उसके बाद जो कंट्रीज़ की मतलब कि और कंट्रीज़ जो है उसको रिपोर्ट में कहा रखा गया है, ये आपके प्रीलिम्स के पॉइंट है। तो यहाँ पे 2020 एनुअल रिपोर्ट के अंदर 14 कंट्रीज़ जो हैं उनको स्टेट डिपार्टमेंट से डेजिग्नेट कर दिया गया है countries of particular concern, because इनकी जो गवर्नमेंट है वो एंगेज है या फिर टॉलरेट कर रही है अगर कोई भी वॉयलेशंस रिलीजियस कैटेगरी के अंदर हो रही है। तो यहाँ पे जो कंट्रीज़ हैं उनको हम देख लेते हैं जिनको इंक्लूड किया गया, मतलब 2019 के अंदर जिनको इंक्लूड किया गया था वो थी Burma, China, Eritrea, Iran, North Korea, Pakistan, Saudi Arabia, Tajikistan and Turkmenistan. और इसके साथ जो है अभी 5 अदर कंट्रीज़ को 2020 में इसमें इंक्लूड कर दिया गया है, जिसमें हमारा इंडिया है, Nigeria, Russia, Syria and Vietnam. तो आप देख सकते हैं कि इंडिया का कंपैरिजन सीरिया के साथ किया जा रहा है, तो किस तरीके से ये रिपोर्ट कितनी ख़राब है। तो यहाँ पे जो टायर 2 कैटेगरी है, जो पास्ट रिपोर्ट्स को हम देखते हैं तो 2020 एनुअल रिपोर्ट के अंदर 50 कंट्रीज़ को इसमें लिस्ट में रख दिया गया है। 15 कंट्रीज़ को जो है एस डब्ल्यू एल कैटेगरी के अंदर रखा गया है। एस डब्ल्यू एल कैटेगरी क्या होती है? स्पेशल वॉच लिस्ट, मतलब कि अब जो यूएस कांग्रेस की ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये खास तौर पर नज़र रखेगी कि अब क्या आगे उन कंट्रीज़ के अंदर एक्टिविटीज़ होगी। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि ये जो स्पेशल वॉच लिस्ट है जिसके अंदर इन 50 कंट्रीज़ को रखा गया है, 15 कंट्रीज़ को सॉरी, ये सीवियर वॉयलेशन अगर Religious Freedom का करती हैं तभी इनको इस कैटेगरी के अंदर रखा जाता है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। तो यहाँ पे एक चीज़ और कि ये जो दिसंबर 2019 के अंदर 4 जो स्टेट डिपार्टमेंट थे इसके अंदर प्लेस किए गए थे वो थे Cuba, Nicaragua, Sudan and Uzbekistan. इसके अलावा जो 11 अदर्स हैं जो कि इस 15 की लिस्ट में आते हैं वो है Afghanistan, Algeria, Azerbaijan, Bahrain, Central African Republic, Egypt, Indonesia, Iraq, Kazakhstan, Malaysia and Turkey. तो ये कंट्रीज़ के नाम जो हैं आपको याद रखने स्पेसिफिकली कि कौन सी किस कैटेगरी के अंदर है। उसके बाद जो ये रिपोर्ट है इसमें 6 नॉन स्टेट एक्टर्स जो हैं उनको रिकमेंड किया गया है कि ये एंटिटीज़ हैं ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न, मतलब कि ये ऑर्गेनाइजेशन या ये जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो हैं जो इन रिलीजियस वॉयलेशंस को और ज़्यादा बढ़ा रहे हैं। इसमें सोमालिया के अंदर अल शबाब जो है इंस्टीट्यूशन उसको कहा गया है, नाइजीरिया के अंदर जो बोको हरम है उसे कैटेगराइज किया गया है, यमन के अंदर हौतीस नाम से इंस्टीट्यूशन है, वहीं पे अफगानिस्तान के अंदर Islamic State in Khorasan province, province जो है, और अफगानिस्तान के अंदर तालिबान। तो ता-, अफगानिस्तान से जो है दो इंस्टीट्यूशंस को यहाँ पे लिया गया है।
अब जो एक और इंस्टीट्यूशन इसमें ऐड किया गया है वो है हयात तहरीर अल शाम इन जो कि सीरिया के अंदर है। तो इंस्टीट्यूशंस नहीं पूछेंगे। अब जो प्रीलियम फैक्ट्स मैंने आपको कहा था कि टायर टू कंट्रीज़ क्या होती है, तो देखिए टायर टू कंट्रीज़ वो कंट्रीज़ होती हैं जो कि वॉयलेशंस के अंदर एंगेज होती है, मतलब कि ये कहा जाता है कि गवर्नमेंट का एक पैसिव सपोर्ट है और उसके साथ जो गवर्नमेंट है वो टॉलरेट भी कर रही है अगर ऐसा कोई भी सीरियस या फिर करेक्टराइज एलिमेंट सिस्टमेटिक हॉरिबल इस तरीके का हो रहा है। तो देखिए मुझे पर्सनली ये लगता है कि चाहे हिंदू हों या फिर मुस्लिम्स हो, उनके साथ रिलीजियस टॉलरेंस इक्वल नंबर पे हो रही है। ऐसा नहीं है कि हम एक कम्युनिटी को ब्लेम कर सकते हैं कि वो दूसरी कम्युनिटी के अगेंस्ट कुछ कर रही है। तो टॉलरेंस वाली चीज़ें बड़ी हैं, बट उसमें इस वजह से ही ये जो रिपोर्ट है इसमें डाउनग्रेड ट्रेंड भी आया है। तो उसके बाद जो सीपीसी है वो मैंने आपको बता ही दिया था कि जो international religious freedom act of 1998 है उसके अंदर जो भी सीवियर वायलेशंस किया जाता है वो सीपीसी कैटेगरी के अंदर आ जाते हैं। ये हमने लेक्चर डिस्कस कर लिया, इसकी PDF जो है वो आपको हमारे Telegram चैनल पे मिल जाएगी जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। और उसके साथ जो है अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल को देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कीजिए, वीडियो को like कीजिए। और उसके साथ जो है आपके सामने आज का क्वेश्चन है जो आपको कमेंट सेक्शन में आंसर करना है। ये मैं पहले आपको डिस्क्राइब कर चुकी हूँ current affairs में, तो ईजिली आप इसे आंसर कर देंगे। क्वेश्चन है कि मुक्तोश्री जो है वो रिसेंटली न्यूज़ में देखने को मिला था, वो क्या है? तो ए ऑप्शन है आपके सामने Ayurvedic medicine, B mobile app for cardiac patients, third option आपके सामने a new rice variety, and D and last option है pension scheme for old age women in the country. तो बहुत ईजी क्वेश्चन है, मैंने कल आपको टफेस्ट क्वेश्चन दिया था तो आज मैंने आपको इजी क्वेश्चन भी दे दिया है। तो please do comment in the comment section और चैनल को subscribe कीजिए, वीडियो को like कीजिए। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much.